सतनमो आदेश गुरु जी के ओम गुरु जी श्रीनाथ जी गुरु जी को Alakh Aadesh, माँ भगवती को Alakh Aadesh, रांची वाले Bhairava बाबा को Alakh Aadesh, आप सभी को आदेश आदेश। एक किताब पढ़ रहा था एरिस्टोटल का, मेटाफिजिक्स। उसके दूसरे चैप्टर में एरिस्टोटल ने बताया है कि जो जानकारी वर्ष किसी विषय का अध्ययन करते हैं वो काफ़ी स्पेसिफिक जानकारियों को खोजते हैं, ऐसी जानकारी जो कि एक्सेप्टेड है सोशल नॉर्म्स में, और जो किसी विषय से जुड़ते हैं वो ऐसी चीज़ों को खोजने में लगे रहते हैं जो सबको नहीं पता होती है। ठीक है, कहने का तात्पर्य है ऐसी साधनाएं जब आप लोग खोजते हैं जो स्पेसिफिक साधनाएं होती हैं, तो उसका उद्देश्य ये है, उसका मतलब ये है कि आप सिर्फ जानकारी वश उसको या फिर अपने किसी स्वार्थ हेतु उस sadhna को करना चाहते हैं। देखो, आपको अगर कोई ये बताता है कि ये एक sadhna आप कर लो, इससे इसका मोहिनी हो जाएगा, इसका मारन हो जाएगा, हो जाएगा, हो सकता है, लेकिन उसके बाद क्या आपका शरीर उस sadhna को पचा पाएगा, ये सोचना आपका काम है। वो जिसने दे दिया उसका कोई काम नहीं है, क्योंकि रिटेलिएशन होगा, उसके भाग में कुछ जाएगा, लेकिन 108 में 100 आपके पास आता है, 8 उसके पास जाता है, 8। ठीक। दूसरा, जब आप कोई मंत्र किसी से लेके करते हो और वो अधिकृत नहीं होता है, तो वो मंत्र जब आप करते हैं तो उसके वाइब्रेशन से आपका मन और शरीर बहुत तरीके के असाध्य रोगों से ग्रसित हो जाता है। इसीलिए sadhna हमेशा क्रमबद्ध तरीके से करना चाहिए। अब आते हैं विषय पे। आज का विषय है गोरक्ष मंत्र। आज जो मैं मंत्र आपको बताऊंगा और जो विधि बताऊंगा, ये गोरक्षनाथ पंथ में सबसे मजबूत मंत्र माना जाता है, मतलब इससे मजबूत मंत्र कोई नहीं है। ठीक है, इस मंत्र में जाप है, ठीक है, और इस मंत्र में हवन है। देखो, आहुति देते हुए जाप करना हमेशा सिर्फ जाप करने से बेहतर होता है, ऐसा माना गया है, और इसका लाभ ज्यादा होता है। तो जैसे आप जाप कर रहे हो, जैसे एक मंत्र पढ़ा, जाप किया, एक मंत्र जाप करके उसका आहुति दे दिया आपने, तो उसको करने से क्या होगा, आपको दशांश हवन भी नहीं करना होगा और साथ में आपका जाप भी चलता रहता है।
तो जो मंत्र मैं आपको आज देने वाला हूं वो है गोरक्ष गायत्री मंत्र और साथ में उसके बाद जापने वाला मंत्र। गोरक्ष गायत्री साबर है। आम मंत्र को जब आप सिद्ध करते हो तो जीवन भर में एक अक्षरी शब्द का 96 लाख जाप होता है उसको सिद्ध करने के लिए। लेकिन जो साबर है उसको मैंने हमेशा बोला है कि आपको कम जापना होता है। तो ये जो गोरक्ष गायत्री मंत्र है इसको आप पूरे जीवन काल में 9 लाख जपिएगा। पूरे जीवन काल में एक दिन में 108 जाप करना सफिशिएंट है। तो रोज 108 जाप करिएगा गोरक्ष गायत्री का। उसके बाद जो मंत्र बताऊंगा वो करिएगा। एक विषय और है, आप लोग बोलते हैं कि मंत्र बोल करके दीजिए। <clears throat> इसमें एक विषय मैं आप लोगों के सामने रखना चाहूंगा। मेरे पास एक महामंत्र था। जब आप sadhna क्षेत्र में जाते हैं तो आपको मंत्र जो है वो सपनों के द्वारा या फिर आपके कान में बोल दिया जाता है, ठीक है। तो अगर आपको ये प्रैक्टिस नहीं रहेगा कि आप सुन के मंत्र उतार सके या खोज सकें, तो आने वाले दिनों में आपके लिए sadhna करना मुश्किल हो जाएगा। आपको गुरु जो है आपके दो मंत्र देंगे, चार मंत्र देंगे, बाकी मंत्र आपको जो शक्तियां हैं वो बताती हैं। आप मुझे बहुत दिन बाद पता चला कि एक डिजीज होता है टिनिटस करके, उसमें कान में आवाजें आती हैं, किसी को गाना सुनाई देता है, किसी किसी को कुछ सुनाई देता है। मुझे मंत्र सुनाई देता था। जिस दिन मैंने उस मंत्र को खोज निकाला उसके बाद से वो टिनिटस डिजीज मेरे जीवन से चला गया, ठीक है। तो आप लोग, मैं जो मंत्र बोलता हूँ कोशिश करता हूँ बहुत साफ बोलूँ, अगर उसका शब्द भी आप पकड़ लेते हो तो कोशिश करना कि वो मंत्र खोज लो। वो मंत्र तुम लिख के मुझे दो, मैं तुम्हें सुधार करके दे दूंगा। चलो अब विषय पे आते हैं। गोरक्ष गायत्री मंत्र, बहुत जगह आई पंथ का गोरक्ष गायत्री मंत्र है, वो हम नहीं जापते, ठीक है। जो हमारा गोरक्ष गायत्री जो आपको पढ़ना है वो ये है। गोरक्ष गायत्री जापने से पहले दो तीन बातें हैं। एक तो है कि भस्म मंत्र आपको आना चाहिए, भस्म लगा लेना, और दूसरा आसन बिछा के आसन मंत्र पढ़ लेना। उसके बाद गोरक्ष गायत्री का 108 जाप करना। गोरक्ष गायत्री सुना रहा हूँ। ओम गुरुजी सतनमः आदेश, गुरु को आदेश, ओमकारे शिव रूपी मध्यानाम हंस रूपी संध्यानाम साधु रूपी, हंस परम हंस दो अक्षर, गुरु तो गोरक्ष काया तो गायत्री। ओम ब्रह्म सोहम शक्ति शून्य माता अवगत पिता विहंगम जाता अभया पंथा सूक्ष्म वेदा असंख्य सखा अनंत परवरा निरंजन गोत्र त्रिकुटी क्षेत्र जुगति जोगा जल स्वरूप रुद्रवर्ण सर्वदेव ध्याते आय श्री शंभुजति गुरु गोरक्षनाथ। ओम सोहम तत्पुरुषाय विद्महे शिव गोरक्षाय धीमहि तन्नो गोरक्ष प्रचोदयात्। ओम इतना गोरक्ष गायत्री जाप संपूर्ण भया गंगा गोदावरी त्र्यंबक क्षेत्र कोलाचल अनुपान शिला पर सिद्धासन बैठे नवनाथ चौरासी सिद्ध अनंत कोटि सिद्ध मध्य श्री शंभुजति गुरु गोरक्षनाथ जी कथपढ़ जप कर सुनाया सिद्धो गुरुवरो आदेश आदेश।
ये संपूर्ण गोरक्ष गायत्री मंत्र है। इसको जाप करना है आपको रोज 108 बार। 108 बार जब आप इसको जाप करेंगे, इसको प्रतिदिन करिएगा। और उसके बाद जो अपना मंत्र है गोरक्षनाथ जी का, ओम शिव गोरक्ष योगी, ओम शिव गोरक्ष योगी, इस मंत्र का आप लोग फिर से 108 माला कीजिएगा। तो ऑन एन एवरेज डे आपको इसको 108 बार और इसके बाद 108 बार ओम शिव गोरक्ष योगी का जाप करना है। लेकिन जैसे पहला बार आप शुरू कर रहे हैं तो उसको आ, कोशिश कीजिए कि 9 दिन का एक संख्या बना लीजिए कि मैं एक दिन में 10 माला जपूंगा, ठीक है। तो 10 माला जपिएगा नौ पहले 9 दिन में या 11 दिन में, तो आपका जो है करीब करीब 11,000 माला पूरा होगा। पूरे जीवन भर में आपको कितना माला पूरा करना है, आपको 9 लाख जाप पूरा करना है। तो ऐसे ही लाइफ में जब आपके पास टाइम रहे तो 11-11 माला करके इसको 9 लाख जाप कर लीजिएगा, तो आपका ये मंत्र सिद्ध हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद शिव गोरक्ष योगी जरूर जापिएगा। ओम शिव गोरक्षम भी मंत्र है, लेकिन वो रक्षा का मंत्र है। वो आपको जो जपना है वो है ओम शिव गोरक्ष योगी। ये मंत्र जाप करिए, गुरु गोरक्षनाथ जी की कृपा आपको जो प्राप्त होगी उससे जो लाभ होगा वो अनंत है, ठीक है, क्योंकि ये शिव के रूप हैं, तो शिव से जितना लाभ प्राप्त होता है उतना ही इनसे भी लाभ प्राप्त होता है। अंत में वही मेरी किताब है, अमेजॉन पे, फ्लिपकार्ट पे, पूरे विश्व में आपको मिल जाएगा, कहीं से भी आप खरीद के पढ़ सकते हैं। मुझसे बात करना है तो call me for app download करिए और उसमें रुद्रनाथ सर्च करके आप मुझे फ़ोन कर सकते हैं। वेबसाइट पे मेरा अपॉइंटमेंट आप ले सकते हैं। आजकल मैंने एक ग्रुप शुरू किया है जिसमें सिलसिलेवार ढंग से मैं साधनाएं सिखा रहा हूँ, तो वो भी आप ज्वाइन कर सकते हो मुझे मैसेज करके। आज के लिए इतना ही। आप सभी को आदेश आदेश Alakh Aadesh!